तो वैसे यहाँ पर ये रहा मेरे पास Realme C thirty smartphone. आपको मैं इसी स्मार्टफोन के इसी वीडियो में दस से ज़्यादा tips and tricks, interesting awesome features बताऊंगा, ट्रिक्स बताऊंगा। आप इस वीडियो को एंड तक देखकर बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑसम कमाल धमाल तरीके से अपने स्मार्टफोन को यूज़ कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। सबसे पहले आपको मैं स्क्रीनशॉट लेने के एक चार पाँच तरीके बताऊंगा। सबसे पहला तरीका यह है, इस मेनू बटन पर आप क्लिक करके स्क्रीनशॉट बटन आपको दिखता होगा, इस पर आप क्लिक करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दूसरा तरीका यह है, वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन, इन दोनों बटन के ऊपर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करेंगे तो भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तीसरा तरीका यह है, इस नोटिफिकेशन पैनल में आना है, स्क्रीनशॉट पर आप क्लिक करके यहाँ से भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चौथा ये है दोस्तों मतलब तरीका, पावर बटन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे स्क्रीनशॉट दिखता होगा, इस पर आप क्लिक करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दूसरे फीचर की बात करने के लिए आपको सेटिंग में आना है और आपके यहाँ पर दिखता होगा डिस्प्ले, इस सेटिंग में आना है। यहाँ पर है दोस्तों ब्राइटनेस लेवल, यहाँ से आप इसको ऑटो को ऑन करेंगे तो जैसे आप धूप में जाते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस ज़्यादा होता है और आप जैसे अंधेरे में जाते हैं तो ऑटोमेटिक ब्राइटनेस कम होता है। लाइटिंग कंडीशन के हिसाब से ब्राइटनेस कम ज़्यादा होते रहता है। इसके बाद यहाँ पर डार्क थीम को ऑन करेंगे तो डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से हो जाता है, पूरा ब्लैक ब्लैक सा हो जाता है। इसको ऑन करने के बाद आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है, इसलिए इस डार्क थीम को एनी टाइम ज़रूर ऑन करके यूज़ करना। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। इसी के रिगार्डिंग एक और फीचर नाइट लाइट आपको मिलता है, इस पर आप क्लिक करके ऐसे इसको ऑन करेंगे तो डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से हो जाता है। आप स्टडी कर रहे हैं तो इसको ज़रूर ऑन करना दोस्तों, आप ब्राउजिंग कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं तो इसको ऑन करेंगे तो आपकी आंखों को इफेक्ट नहीं पड़ेगा स्क्रीन का, आपकी आंख सेफ रहेंगे। बैक आने के बाद आपके यहाँ पर मिलता है वीडियो डिस्प्ले इन्हांसमेंट, मतलब आप ये सेटिंग ऑफ है तो इसको ऑन करेंगे तो आप इन एप्लीकेशंस में वीडियोस देख रहे हैं तो आपकी वीडियो के कलर्स है ना बेटर दिखेंगे आपको, आप वीडियो को अच्छे से एंजॉय करेंगे। तीसरे फीचर की बात करने के लिए होम स्क्रीन पर लॉन्ग प्रेस करना है, होम सेटिंग में आना है, यहाँ पर पुल डाउन एक्शन है, आप यहाँ पर do nothing करेंगे आ, तो आप आ, इस तरह से नीचे लेकर आएंगे उंगली तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं आएगा। यहाँ पर ऊपर से आप यहाँ पर ओपन सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप सर्च बार निकल कर आता है इस तरह से गूगल सर्च। आप यहाँ पर करेंगे दोस्तों इसी सेम सेटिंग में आकर शो नोटिफिकेशंस करेंगे तो आप नोटिफिकेशन पैनल को लेकर आ सकते हैं। चौथे फीचर की बात करने के लिए आपको यहाँ पर वापस से लॉन्ग प्रेस करके आना है होम सेटिंग में, यहाँ पर ऐप ड्राइवर सेटिंग, इस सेटिंग में आना है। यहाँ से आप शो ऐप सेशन को ऑन करेंगे तो जो एप्लीकेशन आप ज़्यादा यूज़ करते हैं यहाँ पर आपको ऊपर बताएगा। पांचवें फीचर की बात करने के लिए नोटिफिकेशन पैनल में आना है, आप यहाँ से स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर क्लिक करके आप रिकॉर्ड ऑडियो, आप एक्स्ट्रा माइक वगैरह लगाएं तो माइक को सेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ से इसको ऑन करके सेट कर लेना और यहाँ पर शो टचेस ऑन स्क्रीन इसको भी ऑन करके आप स्टार्ट वगैरह करेंगे तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा तीन सेकंड्स के बाद में। अभी उसको ऑफ करना है तो नोटिफिकेशन पैनल में आकर यहाँ से इसको ऑफ करेंगे, मतलब एक बार टैप करेंगे तो ऑफ हो जाएगा, गैलरी में वो वीडियो शो हो जाता है, मतलब सेव हो जाता है। छठे फीचर की बात करने के लिए आपको क्या करना है, सेटिंग में आना है। आने के बाद आपके यहाँ पर ऐप्स एंड नोटिफिकेशन सेटिंग में आना है।
यहाँ पर है शो ऑल ऐप्स, मतलब कौन से एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन नहीं आना चाहिए, आप यहाँ पर ब्लॉक करना चाहते हैं आप हमेशा के लिए, यहाँ पर हम कर सकते हैं। एग्जाम्पल ब्राउजर को लेता हूँ, यहाँ पर नोटिफिकेशन पर हम क्लिक करेंगे, इसको ऑफ करूँगा तो ब्राउजर से हमको कोई भी नोटिफिकेशन ही यहाँ पर नहीं आएंगे। आते हैं और बैक आपके यहाँ पर आना है इसी ऐप्स एंड नोटिफिकेशन सेटिंग में। यहाँ पर स्क्रीन टाइम, आज सुबह से लेकर अभी तक आपने कितने मिनट्स और कितने घंटे अपने फ़ोन को यूज़ किया है ये देख सकते हैं यहाँ पर। और नीचे आकर कौन से एप्लीकेशन कितने मिनट्स और कितने घंटे यूज़ किया है देख सकते हैं। सातवें फीचर की बात करने के लिए वापस इस सेटिंग में आते हैं और आते हैं इस तरह से नीचे। यहाँ पर है स्मार्ट कंट्रोल्स, आपको इस सेटिंग में आना है। आप स्मार्ट वेक को ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें फ़ोन को, तो आपको ऑन करना है तो लॉक बटन पर दबाने की जरूरत नहीं, डबल टैप करेंगे स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसी के रिगार्डिंग एक और फीचर है यहाँ पर लिफ्ट टू चेक फोन, इसको ऑन करेंगे तो आप लॉक करके कहीं भी फोन को रखे हैं तो जैसे फोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाता है। एक और कमाल का फीचर बताऊंगा, यहाँ पर पॉकेट मोड, इस सेटिंग में आकर इसको ऑन कर लेना, टच डिसेबल को ऑन कर लेना। दोस्तों अब क्या होता है, कभी कभी आपका फ़ोन जेब में होता है, कॉल आता है तो ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाता है जेब में ही टच होकर। आप इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो आपको कॉल आता है तो आपका फ़ोन जेब में है तो टच वर्क ही नहीं करेगा, ये जो स्क्रीन है ना वर्क ही नहीं करेगा। तो जैसे आप जेब से निकालते हैं बाहर तो वर्क करेगा। तो ये बेहतरीन फीचर है, इसको ऑन करना। आठवें फीचर की बात करने के लिए वापस इस सेटिंग में आते हैं, आपको आना है दोस्तों यहाँ पर इस बैटरी सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर बैटरी परसेंटेज को ऑन कर सकते हैं। बैटरी परसेंटेज देखने के लिए बैक आकर आपके यहाँ पर आना है भी सिस्टम सेटिंग में, और यहाँ पर है जेस्टर्स, आपको इस सेटिंग में आकर सिस्टम नेविगेशन, इस सेटिंग में आकर यहाँ से आप जेस्टर नेविगेशन करेंगे तो बटन्स हाइड हो जाएंगे। गॉट it पर क्लिक कर लेना है। बटन्स हाइड हो जाने के बाद आपको क्या करना है, अभी इस साइड से आप बैक आ सकते हैं, इस साइड से भी आप बैक आ सकते हैं, होम बटन ये रहा। और आप रिसेंट टास्क रिमूव करना चाहते हैं तो नीचे से लॉन्ग टैप करके इस तरह से आप रिसेंट टास्क को भी रिमूव कर सकते हैं। नाइन फीचर की बात करने के लिए सेटिंग में आते हैं और आते हैं इस तरह से नीचे। यहाँ पर दोस्तों एकदम नीचे एक्सेसिबिलिटी, आपको इस सेटिंग में आना है और और नीचे आना है। यहाँ पर दोस्तों एक्सेसिबिलिटी एक्सेसिबिलिटी मेनू इस सेटिंग में आना है, यहाँ से इसको ऑन करना है, अलाउ पर क्लिक कर देना है, गॉट it पर क्लिक कर देना है। तो बटन तो हमने हाइड किया है, अभी आपको क्या करना है, दो फिंगर्स इस तरह से ऊपर लेकर जाना है तो इतने सारे फीचर्स निकल कर आते हैं। यहाँ से आप इस एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में आ सकते हैं, गूगल असिस्टेंट को यूज़ कर सकते हैं, यहाँ से पावर ऑफ कर सकते हैं और यहाँ पर वॉल्यूम डाउन कर सकते हैं, वॉल्यूम अप कर सकते हैं, मतलब साउंड को ज़्यादा कम कर सकते हैं और रिसेंट ऐप्स को ओपन कर सकते हैं इस तरह से। और इसके अलावा और ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं और यहाँ से आप लॉक कर सकते हैं अपने फ़ोन को और क्विक सेटिंग मतलब नोटिफिकेशन पैनल को लेकर आ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर नोटिफिकेशन देख सकते हैं, यहाँ से भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये देख सकते हैं। पांच तरीके हो गए टोटल स्क्रीनशॉट लेने के। दसवें फीचर की बात करने के लिए कैमरा ऐप ओपन करना है और इस सेटिंग में आना है और यहाँ पर दोस्तों स्माइल शूटर, इसको ऑन करेंगे तो आप फ्रंट कैमरा ओपन करके स्माइल करेंगे तो ऑटोमेटिक फोटो क्लिक हो जाता है। ये कमाल का फीचर है। इसके बाद यहाँ पर टच फोटोग्राफ, इसको ऑन करेंगे तो आप कैमरा ऐप ओपन करके कहीं भी टच करेंगे तो भी फोटो क्लिक हो जाता है। इलेवन फीचर की बात करने के लिए आपको क्या करना है, आना इस फोन पर क्लिक करके थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग्स में और यहाँ पर है ब्लॉकेड नंबर्स, इस सेटिंग में आकर ऑन ऑन को ऑन करेंगे तो जो नंबर आपके फ़ोन में सेव नहीं है उस नंबर से आपको कॉल ही नहीं आएगा। ये लेडीज़ के लिए यूज़फुल फीचर हो सकता है क्योंकि उनको न्यू न्यू नंबर से बहुत सारे कॉल आते हैं, तो वो क्या करें, इस सेटिंग को ऑन करें तो जो नंबर फ़ोन में सेव नहीं है कॉल ही नहीं आएगा, बेहतर फीचर है। उसके बाद यहाँ पर ऐड ए नंबर पर आप क्लिक करके यहाँ पर जो भी नंबर डायल करके यहाँ पर ब्लॉक पर क्लिक करेंगे वो नंबर ब्लैक लिस्ट में पड़ जाता है। ब्लैक लिस्ट से निकालने के लिए इस तरह से इसको क्लिक करके वापस इसको अनब्लॉक भी कर सकते हैं। टोल फीचर की बात करने के लिए इस नोटिफिकेशन पैनल में आएंगे, आपको यहाँ पर मिलता है do not disturb. आप इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आता है तो आपको पता ही नहीं चलेगा क्योंकि आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी नहीं होगा और फोन की रिंगटोन भी नहीं बजेगी। आप मीटिंग में वगैरह रहते हैं तो इसको ऑन करके यूज़ कर सकते हैं do not disturb को। थर्टीन फीचर की बात करने के लिए आते हैं और सेटिंग में आपके यहाँ पर आना है दोस्तों साउंड सेटिंग में, और यहाँ पर वाइब्रेट फॉर कॉल्स इस सेटिंग में आकर ये नेवर वाइब्रेट होता है, आपको ऑलवेज वाइब्रेट कर लेना है तो आपको कॉल आता है तो आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी होता है। इसी सेटिंग में और नीचे आना है, ये जो सारे साउंड्स है ना ये ऑन रहते हैं, इसको ऑफ करना है। इसको ऑफ करेंगे तो आपकी फ़ोन की बैटरी बैकअप ज़्यादा देगी। कैसे आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आप इन सारे सेटिंग्स को ऑन कर लिया तो टच करने के बाद, लॉक करने के बाद, अनलॉक करने के बाद में बार बार स्पीकर से वगैरह साउंड आता है, वहाँ से एक्स्ट्रा बैटरी कंज्यूम होती है। आप इन सारे सेटिंग्स को ऑफ कर लिया तो बार बार स्पीकर ऑन नहीं होगा, वहाँ से एक्स्ट्रा बैटरी कंज्यूम नहीं होगी। आपको कौन सा फीचर अच्छा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इसी स्मार्टफोन के top sixty plus tips and tricks hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं इसी तरह का, और उसी वीडियो में यहाँ पर ये जो नॉच में लाइटिंग है आपको यहाँ पर जो दिख रहा है रेड कलर में, ये कैसे सेट करें मैंने बताया है। उस वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के नीचे मिल रही है डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो यहाँ पर क्लिक कर लीजिए, यहाँ पर भी आपको वीडियो दिख रहा होगा।